दोस्तों लैब्टेक्स मैं आप सभी का फिर से बहुत-बहुत स्वागत है मैं हूँ नासर और आज हम लोग देखेंगे कुछ नहीं देखेंगे आज इन फैक्ट इन फैक्ट यह वीडियो मैं experience के लिए बना रहा हूँ रीजन यह है कि इसका डाइग्राम और बोर्ड व्यू कुछ नहीं है और फास्ट टाइम मैंने यह 12 जनरेशन का बोर्ड रिपेर किया है अभी तक सच पूछिए तो 11 जनरेशन तक ही मैंने बोर्ड रिपेर किया था और 12 जनरेशन हो सकता बीच में कुछ गया हो सीपी पर जादा ध्यान नहीं देता हूं में जब वीडियो बनाता हूं तो बता जरूर देता हूं कि कौन से जनरेशन कर रहा हूं डीडियर 5 मैंने अभी आज ही यह पर्चेस की है क्योंकि मेरे पास जो कस्टोमर ने सिर्फ बोर्ड भेजा है हिट्सिंग के साथ रैम नही तो वह इसके अंदर जा ही नहीं रहा है ठीक है वह कट तो मेरे मैं दर्शन भी हुए है मुझे याद है आज से करीब 15 साल पहले जब डीडियर 2 अगरे चलती थी तो मैंने किसी कस्टमर को बोला रहे डीडियर 5 थोड़ी है इसके अंदर जो इतना स्पीड चलेगा और आज बाके यह आ गई है कट का फ्रॉफरेंस है ठीक है तो यह आसूस स्ट्रेक्स गेमिंग स्रीज है रोक का आसूस है और इसमें जो है मेरे पास नोड इस्पले के लिए यह आया था और अला का शुक्र है कि यह मैंने रिपेर कर लिया है मैं इसको खराब करके आपको नहीं दि और मैं बताऊंगा कि क्या तुक्का लगाया है देखिए कुछ बाते जानने की जरूरत है बस इसी परपस से मैंने सोचा कि आपके साथ यह एक्सपरियेंस साजा कर दो पहला चीज मैंने काफी देखा है कि गेमिंग के बोर्ड आप लोगों के पास भी आ रहे हैं आप मेरे किसी ने मारा होगा तो इसके अंदर एक किस्म का सोल्डर होता है जो कि बहुत ही लिक्विड जैसा होते हैं और उसको फिर बरस से इधर उधर कर दिया ठेक है तो वह सब तरफ पहल गया और उसमा कंटिनुटी होती है वह पेस्ट जैसा देखने में लगेगा बट कंटिनु अब बोड में नांटीन वोल्ड बनाने की बहुत ज्यादा कोशिश करते हैं ऐसे बोडों में जिसमें और नांटीन वोल्ड बन रहा है तो यह गलती भी नहीं होनी चाहिए तो गेमिंग स्रीज में क्या होता है कि आप भी देखने को मिल रहा है कि एसर के पिरिडेटर हो ग ओर जनरली सबके पास यहीं आतो है मिल फ़ीड रहा है मैं लोग सब करते हैं सबके पास होता है तो बीस वोल्ड मैंने यहां पर इंजिट किया है ठ categor ऑर मैं मल्टि मीटर से अब वोल्ट जरा चेक करतो हूं तो पह जहां पर लगाई है वहां चेक्कर रहा हूं मैं तो व्ल्टिज कहा चला गया लगा नहीं है कि भाई ठीक है देखते हैं तो बीस वोल्ट हमें जहां पर मैंने इंजट किया वहां पर आ रही है पहली वाली मॉस्फिट पर बीस वोल्ट आ रही है ठीक है देखर आपको उसके बाद क्या यह पार हुई है पहली मॉस्फिट नहीं पार हुपाई गेट चुकि इसमें दो चार्जिंग कैसी लेगी भी है दोनों मैं देखा हूंग अभी आपको सेंसिंग रिष्टर पर वोल्ट आ रही है चार आ रही है तो आप क्या करेंगे आप चार्जिंग ऐसी चेंज करेंगे बिल्कुल करेंगे कोई भी करेगा तो आसूस का अभी मेरे पास कल ही मैंने मंगवाया है चाना से और दे दिया था मैंने अब कल ही मेरे पास यानि एक दो दिन हुआ तो रिसी हुआ मेरे पास यह वाला डीसी ज मोटा है और डिल से पतला है जो मोटा पीन होता है नॉर्मली इसके अंदर कोई डी सी जैक नहीं लगेगा आपका आप लगाते भी होंगे तो आप जनरली सब लोग मैं देखा है मिरे पास बोड आता है सब पर जंपर लगा होता है ठीक है सारे रिपेरिंग वालेट जो ट्रा है ना ही इतना मोटा है यह कैसा है बीच वाला है तो बिना आइडी के यह नाइटीन वोल्ट नहीं बने देगा इस बात को ध्यान रखेंगे पहला पॉइंट मैंने आपको बताया कि आसूस के कुछ बोड आइडी के साथ आ रहे है रोग सीरीज में और बिना आइडी के बता नहीं सकते हूँ क्योंकि ना तो इसका स्केमाटिक है जिसका होगा इंशाललह मैं नेक्स्ट वीडियो में उसको भी आपको बताऊंगा अब मैंने पावर लगाया है आईडी के साथ ठीक है जम पर इदर लगावा है आईडी के साथ लगाया अब दैक चलते थोड़ा तीन वोल्ट सस्पेंड है 17 वोल्ट एंवीडी सी मिल रहा है पांच वोल्ट यह है पांच वोल्ट की कॉयल यह भी देखना आपको कि कहां कहां पर वोल्टेज बनती है चुकि अगर आएगा तो जरूर इसका दो मॉडल जो है आसूस का बहुत ज्यादा भी का है वो है मैं बोर्ड लैप्टॉप ही नहीं देखा अस तक गेमिंग स्रीज सवाई प्रिडेटर के वो भी स्क्रीन उड़ा के आता है तबात आता है आसूस का तो नहीं देखा है मैंने अभी तक ठीक है बहुत जोग है कि मैं बैट के गेम कहलता है इस पर बट ठीक है मुझे एक गे 10 volt है always और 3 Volt है suspennd यहां पर तीन है और यहां पर पाच है यह 1.8 volt है ऐसके लिएDeep? GIप You के लिए ठिक है और यहां पर VCCS A की सब्लाय है क्योंकि यह 93 Volt यह 1.93 Volt है यह RAM की центр 5 में जो RAM की Voltage आई है वह 1.1 वोल्ट है तो 1.12 वोल्ट मतलब 1.12 वोल्ट देखाता है यानि 1.1 वोल्ट कह सकते हैं आप इसको 1.1 वोल्ट है और 1.8 वोल्ट आपको ये भी सस्पेंड है जब तक 3 नहीं बनेगी तब तक वो सब वोल्टेज नहीं बनेगी तो अभी प्रॉब्लम क्या आई थी वो कि अपने के देखाता हूं मैं इसको भी लगाई दिता है कि अंदर RAM को मेरी RAM में थ्रहा सा हवाद से रख रहा हूं। पर इसके तरह घिज जाएगी अब के पेस्टर है नहीं तो पर एक अधियर फोर यह भी नहीं लिया थी एक बार एक जमाने मन हाँ तो एक तो कोयल की दुकान देखिए मैं तो घबराई गया को मुझे तो देख की लगा कि यह बोर्ड रिपेर नहीं होगा ठीक है और वह भी तब जब मैंने इसमें देखा कि ना तो इसका यह अर यह आई नाइन ट्वल जनरेशन नाइन मस्ट जलता होगा लेकिन यह ना आई ना ट्वल जनरेशन ठीक है तो क्या वैल्यू आ रही है पहले यह देख लेते हैं खास तो पर मुझे देखना है कि जो रैम है और पोल्ड चेकिंग में मुझे कभी वैल्यू लेनी हो सही है 1.8 रेफरेंस ले रहा हूँ यह आपके लिए हमेशा के लिए अचा होगा 1.8 का यह भी वन किलो ओम प्लस है यहां पर भी कोई वोल्टेज बनती होगी वन वोल्ट एस फाइव होती होगी कितनी भी है होपे नहीं आ रही है एक दम और जीप्यू देखते हैं कमाल की बात यह है कि यह शॉर्ट ही होता है ठीक है जिरो पॉइंट जिरो पॉइंट थाटीन तक जा रहा है 16 मिली ओम ठीक है और सीप्यू की और यह है जी एफेक्स कुछ मेरी कलसे पार्ट जीएफेक्स के यहाँ भी है यहां अंदाज लगा रहो हो हमें कोई लिखा पड़ी बात नहीं है यहां 4 ohm मिल रहा है core पर मुझे, core की कितने face की coil है, मेरे कल चे 6 face की coil है, यह पहली बार मैंने 6 face की CPU देखिए है, 6 face जो है, नहीं देखिए है, 3 face, 4 face तक तक तो देखा है हम लोगों ने, आपने भी देखा होगा, मैंने नहीं देखा है, और वो भी LP type, U type में, SOC structure में gaming है यह, generally हम S type में देखते हैं, कि CPU हमारा अलग होता है, PCH अलग होता है, वो gaming देखते हैं, एक आज gaming देखने को यह मिला कि, ऐसा तो देखा है, Acer में भी देखा हम लोगों ने, तो 4 Ohm सही है, क्योंकि मैंने डिस्प्ले देख लिया है, मतलब सिर्प QSB पर देखा है, GFX, 10 Ohm, जबकि GFX कम होती है, लेकिन बन नहीं दी थी तो मैं समझ रहा हूँ कि यह GFX होगा, या तो VCC ऐसे होगा, लेकिन ऐसे मुझे यहां दीखी है, क्या पता, कुछ नहीं आया ह है, चलिए, देखेंगे, अभी अप्रेल में तो इसका warranty हुआ है, अभी मैंने देखा इसका warranty कॉल करके, अप्रेल में देखा रहा था कि यह उसका warranty, मैंने कैसे देखा, मैंने BIOS के अंदर से इसका serial number निकाल लिया और चुकि मैं BIOS बना रहा था future के लिए इसमें तो ठीक ही था इसकी BIOS को जब edit कर रहा था देखा निकाल करके कि मैं build कर पाता कि नहीं ये आप के लिए भी एक task है ये model है अब ये मैं तो जूम कर लेता हूँ ठीक है ये model है चली अच्छे देख लीजे और नोट कर लीजे तो 6050 A33 40404-MB-A01 G533R है बट इसका model जो है G533 ZX है ठीक है मतलब laptop का model है ZX ये मुझे कैसे पता चला इसके BIOS के अंदर जागर के मैंने देखा तो मुझे पता चला कि वो HP 533 ZX model है और उसके serial number से मैंने उसकी BIOS निकाली और प्राक्टिस कर रहा था और यहां पर मैंने देखी एक प्राक्टिस के लिए मैं यहां पर ZX series है इसी को मैं प्राक्टिस कर रहा था भी कि सिर्फ देख रहा था कि ऐसा तो नहीं है कि कुछ प्राक्टिस ने कर दिया हो तो मुझे उसके लिए प्राक्टिस कर रहा था कि कहीं कुछ नया तो नहीं है इसके अंदर देख से नॉर्मल इसम ठीक है अब च्टिस लगा देते हैं उसके बाद हम देखते हैं देख लीजे इसका अच्छा लग रहा है मतलब फील गुड हो रहा है कि रिपेर हो गया अब वह भी मेरा पहला बार जनरेशन एसर एलडी फॉर ठीक है यह मॉडल है एसर एलडी फॉर यह आई-9 टॉल जनरेशन है और डीडी आर रैम जो मुझे खरिदनी पड़ी है इसका पैसे तो मैं निका अब मैं इसको आउन करता हूं यानि दो बाते हैं कि एक तो मैंने आपको बता दिया कि इसमें बदो कुछ खास नहीं था मतलब सिर्फ आपको एक एक्स्पिरिंस आजा कर रहा हूं इसलिए कि आपको कहीं भी इसका कोई भी सपोर्ट नहीं मिलेगा और मैंने घर सारे फोट दुक क्या मा रहा है पाइस श्रीफ निकाल करके मैंने प्रैक्टिस किये बैक अप लेकर करके पता किया कि यह कैसे इसको बनाएंगे इसी के पास बाइस के पास एक कंपोनेंट यहां पर यह रेश्टर मिसिंग है इसको मैंने चेंज किया और यहां पर 330 किलो ओम का रेश्टर एक लगाया है मुझे नहीं मालूम कि यह क्या है बट बाइस की जस्ट बगल में यहां पर पानी गया था देख रहा आपको यहां पर मैंने 330 कीलो का एक रेश्टर लगाया एक डिवाइडर बन रहा ही यहां पर यह और यहां पर पहले यह ओपन थी एक पॉइंट यह था एक साथ मैंने किया है मैंने कुछ नहीं पता कि यह एरिया है भी यह नहीं इस तरफ मुझे 19 वोल्ट दिख रही थी इस तरफ हमें 0 दिख रही थी तो मैंने एक अंदास से एक हाई वोल्ट एक हाई ओम की रेश्टर निकाली और लगा दी 330 मुझे मिली थी कहीं पर से दूसरा पॉइंट इसमें मैंने काम किया यहां पर भी एक रेश्टर खराब थी कहा गया इधर यहां से तो यह एरिया ट्रैक कटावा था ठीक है अब नहीं मालूम मुझे कि यह भी क्या है बी जे कोई एक रेगुलेटर रही है जो पीछे की तरफ निकाल रही है ऐसे होगी या कुछ होगी डियाग्राम नहीं है तो मैं कुछ नहीं 100% नहीं बता पहूंगा बट एक तजुरवा हो सकता है कि आपको काम आ जाए कि अगर इस तरह का वोल्टेज का डावा है यह फीडबैक का एरिया है ठीक है यह फीडबैक का एरिया है और यहां पर एक वोल्टेज आ रही है जो फीडबैक की तुरू इस आईसी पर जा रही है और वो फीडबैक की रेइस्टर ठीक थी बट नीचे से ट्रैक गायब था त से 200 बिली एंपेर का लोड ले रहा था और मैंने कुछ नीचे क्या वोल्टिज बन रहा है क्या नहीं सीधा फिजिकल देखा और बिढ़ गया बोड के अंदर तो इसको अन कर लेते हैं कीबोर्ट के पास अन है कि यह कीबोर्ट के पास इसका अन अफ सिच है तो मैं मुल्टिमीटर से ही अन कर ले रहा हूं पावर लगाया है ठीक है लोड देख सकते हैं दो एंपेर चला गया है तो डिस्प्ले मैंने कीबोर्ट पर देख लिया है तो काफी अच्छा लगा यह मेरा experience है कि अब DDR5 आ रहे हैं और अपग्रेड होने की ज़रूत है मुझे DDR5 का डिटर शीट पढ़ना पढ़ेगा अब यह चो कि आज लिया भी है खरीदा ही है इसनले पढ़ना पढ़ेगा क्योंकि जब DDR3 आया था तो मैने पढ़ा एकक्दम जैसे आया वैसे ही खरीदा और वैसे ही मैने उसका डिटर शीट पढ़ा टो मुझे सब से पहले पता चला इसके बारे में कि उसके अंदर भी बीपी एक नहीं वोल्टेज आई है तो लेट्स होप कि इसके अंदर भी कुछ नया आया हो या खाली बस वोल्टेज कम कर दिया है ऐसा नहीं होना चाहिए अगर डिडिया थ्री फोर एल आता वो तो मैंने नहीं देखा आई है कि नहीं आई है आप लोगो बेट जादा पता होगा और मेरे कुछ इस्टुडेट ऐसे हैं मुझसे जादा अपडेटेटेड हैं लैपटॉप जनरेशन के मावले में नेपाल के मेरे कुछ इस्टुडेट हैं बहुत अच्छा काम करते हैं वो लोग और काफी आने के बाद 12 जनरेशन मेरे पास आया आई 9 का और GDR 5 RAM मैंने आज देखी है पहली बार तो मेरे इस्टुडेट मुझसे जादा अपडेटेड है क्योंकि उसके पास लैपटॉप आते हैं वैसे मेरे पास पहले आया होता तो जैसे कुछ डेल बगर है मैं उन्होंने कहा मुझसे की सौंड की दिकत आती है सौंड नहीं काम करती है मैंने बहुता मेरे पास तो आया कर सकता हूँ तो मुझे उमीद है कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा एक बार फिर से रिकॉल करा देता हूँ पांच वोल्ट आपको पहले मिल जाएगी तीन वोल्ट नहीं मिलेगी ऑन करिएगा तो तीन वोल्ट मिलेगी कीबोर्ट का मेरे खाल से पांच ये शहनु के अधिश क्लि scientist देता है तो एक रिष्य लेगी जीर कि ये क्या है मुझे दिल में बड़ी देर से ख्याल आ रहा है मैं इसको नहीं चिक किया था है कि और मैसिकी से roundabout कर देता इसंस बार इधर है, ठीक है, 17V है, यहाँ पर 17V है, सस्पेंड होता है, लेकिन वो चला जाता है, 17V मेरे खाहल से, ठीक है, अभी नहीं है यह, तो हो सकता है कि जब on करेंगे, यह देखें, आप 17V आ गया है, अगया ना, अब फिर लेकिन चला जाएगा यह, अभी लोड लिया है, फिर स सारी चीज जान लेते हैं तो फीचर नो प्रॉडम ही नहीं करेंगा है मतलब यह कैसा हो जाएगा हम लोग के लिए पता है मुझे लग मुझे तो क्या लगता है मतलब आप लोग को भी हसी है यह सुनके कि यह इन्वेंट टेक ने बनाया है आसुस खुद बनाता है बोर्ड ज कि यह इन्वेंटेक का बनाती है तो मुझे लगता है उसके खांदान के लोग ही उस कमपनी में काम कर रहे है जो बना रहा है वोट क्योंकि वहां से चरी नहीं नहीं ऊपा रहा है कुछ इन्वेंटेक का बोर्ड आपने देखा G-Series शारेड इन्वेंटेक ने बनाय है h से नमबर रिष्टार्ट होता है उसका इन्वेंटेक वाले में लगता है कि पूरा खांदान का लोग मिल करके मतलब भाई पूपा फूपू वो सारा रिष्टदारी है उसके अंदर वही लोग बना रहे हैं इसलिए चोरी नहीं हो पा रहा है बाकी तो सारी कंपनी दे देती ह वियत नाम को बनाने के लिए या चायना को दे देती है वहां के इंपलाई स्केमाटिक और डेटाशीट बोर्ड वी वगरे चोरी करके बेच रहे हैं इसमें इस कंपनी में सबसे खास बात मुझे यह लगती है कि पूरा कुमबा है उसका काम करने वाला कहीं से इंपलाई न करे लीजे है ही नहीं डियाग्राम तो डियाग्राम अभी नहीं मिलेगा इसलिए हम लोग सारा चीज़ कर लेते हैं कि अभी मैं और भी इसमें क्या करूंगा फोडो कीच करके पूरा लिखोंगा कि कहां पर कितनी ओम मिली यह करना चाहिए यह आपको भी करना चाहिए कि कह आपर कितनी ओम मिली वो भी उस बोर्ट का जिसका की डाटाशीट नहीं है जिसका बोर्ड वियू नहीं है और आगली बार की तियारी कैसे करेंगे आप तो इसी तरह से हम लोग भी करते हैं ठीक है आयो कुण सी लगी भी है बैक अपर लिया है बाकी सब कुछ ठीक है ठीक है कुछ जादा नॉर्मल केस तो था नहीं बड़ नाम हुआ बनावा है कि 12 जर्रेशन है 13 जर्रेशन है चीजें उतनी रहेंगी फेस पहले दो हुआ करता था तीन हुआ चार हुआ पाच हुआ छे साथ आज के दिन में देखने बढ़ बस्तै देखने देखने लिए क्षबसके लिए और में चेपने देखने की निते की तो बड़क भी उन्हेडार बाग की को अपरो